Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो देखिए, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान वन लाइनर पार्ट 106 है आज, और इसमें भी आपको मिलेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण वन लाइनर। ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण एक सीरीज है, मैं हमेशा बोलता हूँ उन अभ्यर्थियों के लिए जो संलग्न है Ukpsc प्रारंभिक और Uksssc के जनरल पेपर के लिए, जहाँ पे जनरल पेपर में आपको पता होगा 40 नंबर की Uttarakhand Gk डायरेक्टली पूछी जाती है, जो कि उत्तराखंड के विभिन्न क्षेत्रों से, जैसे उत्तराखंड का इतिहास, उत्तराखंड का भूगोल, उत्तराखंड की लोक संस्कृति, उत्तराखंड स्टैटिक जीके, तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है, मैं हमेशा बोलता हूँ। ये सीरीज एक हिसाब से देखा जाए तो पूरे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान का निचोड़ है। यहाँ पे उत्तराखंड के सभी क्षेत्रों से या विषयों से आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करवाए जाते हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखेंगे आज 106 भाग, और इसमें आज मैंने उत्तराखंड स्टैटिक जीके के ज़्यादा क्वेश्चन ऐड किए हैं। ठीक है, जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और आगे आने वाले जैसा पैटर्न फॉलो कर रहा है Uksssc, वैसे ही पैटर्न को ध्यान में रखते हुए आजकल ये प्रश्न मैं तैयार करता हूं और आप लोगों को देता हूं। तो चलिए शुरू करेंगे पार्ट 106। देखेंगे पहला क्वेश्चन, गढ़वाल जनजागरण का पितामह किसे कहा जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण ये दो क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे आपको कंफ्यूजन रहेगा, इसलिए मैंने दोनों क्वेश्चन यहाँ पे दिए हैं। गढ़वाल जनजागरण का पितामह और गढ़वाल पुनर्जागरण का पिता। अगर ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। गढ़वाल में जनजागरण का पितामह बोला जाता है तारादत्त गैरोला जी को। ठीक है, अब क्यों बोला जाता है तारादत्त गैरोला जी के बारे में अगर आपको जानना है तो आपको एक प्लेलिस्ट में जाना होगा इस चैनल की, जिसका नाम है उत्तराखंड के महान व्यक्तित्व। वहाँ पे जाकर आप देखेंगे इनके कार्यों की पूरी विवेचना की है मैंने, तब आपको समझ में आ जाएगा क्यों इनको गढ़वाल जनजागरण का पितामह कहा जाता है। ठीक है, देखिए गढ़वाल में उसमें जितनी भी सभाएं बनी या जो भी संगठन बने थे, पत्रकारिता की दृष्टि से देखें तो काफ़ी एक अहम रोल था उसमें तारादत्त गैरोला जी का। और दूसरा है गढ़वाल पुनर्जागरण का पिता। ठीक है, जैसे भारत में पुनर्जागरण का पिता किसे कहते हैं? राजा राम मोहन राय जी को। क्या क्या उन्होंने धार्मिक सुधार शुरू किए थे ना भारत में। ठीक है, तो वैसे ही चंद्रमोहन रतूड़ी जी को गढ़वाल पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। तो ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, अच्छे से इनको याद रखें आप। अगला देखिए, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां जो कि 1980 में पब्लिश हुई, इसके लेखक कौन है? ठीक है, तो गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां इसको लिखा है डॉक्टर भक्त दर्शन ने। ठीक है, थोड़ा कनेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा आप। देखिए गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां, तो आपने देखा होगा गढ़वाल में जो भी दिवंगत विभूतियां हैं जिन्होंने महान कार्य किए, उनकी याद में आज भी क्या करते हैं, पौराणिक गाथाएं गाई जाती हैं, लोग उनके भक्त हैं, उनकी दर्शन करते हैं। तो आपको ऐसे कनेक्ट करना है, दिवंगत विभूतियां भक्ति भक्ति करते हैं लोग उनकी, उनके दर्शन भी करना चाहते हैं। ठीक है, तो भक्त दर्शन। ठीक है, तो ऐसे आप बिल्कुल एग्जाम में कनेक्ट कर पाएंगे। और एक क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है, हमेशा मैं देखता हूँ, गढ़वाल एंशियंट एंड मॉडर्न पुस्तक किसकी है? ठीक है, मतलब गढ़वाल एंशियंट एंड मॉडर्न, प्राचीन और आधुनिक गढ़वाल, ये लिखी है पाती राम जी ने। ये क्वेश्चन हर एग्जाम में, हर दूसरे एग्जाम में पूछा जा रहा है कि गढ़वाल एंशियंट एंड मॉडर्न के राइटर कौन है, तो पाती राम जी हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है उत्तराखंड दर्पण नामक पत्रिका का प्रकाशन किस जनपद से होता है? तो कौन सा जनपद है जहां से निकलती है उत्तराखंड दर्पण नामक पत्रिका? तो एक सांध्य दैनिक है ये उत्तराखंड दर्पण, जो कि उधम सिंह नगर जनपद से पब्लिश होता है। राज्य की पहली मानव सूचकांक रिपोर्ट में अव्वल जनपद कौन सा है? तो देखिए हाल का ही करंट अफेयर, अगर आप करंट अफेयर फॉलो करते हैं तो आपने पढ़ा होगा ये मार्च 2019 में मैंने आपको बताया था कि राज्य की जो पहली मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट आई उसमें पहला स्थान मिला देहरादून जनपद को। ठीक है, देहरादून पहले स्थान पर था, हरिद्वार दूसरे स्थान पर था और उधम सिंह नगर तीसरे स्थान पर था, जबकि अंतिम स्थान पर रहा टिहरी गढ़वाल। ठीक है, तो एचडीआई रिपोर्ट पहली बार पेश की गई उत्तराखंड राज्य में। किस वर्ष बावलकी गढ़ को लंदन फोर्ट नाम दिया गया था? ठीक है, तो देखिए बावलकी गढ़ जो ये किला है इसको बनाया था सत्रह सौ इक्यानवे में गोरखाओं ने। जब सत्रह सौ नब्बे में कुमाऊं पर अधिकार किया गोरखाओं ने, उसके बाद सत्रह सौ इक्यानवे में पिथौरागढ़ जनपद में बीचों बीच एक किला बनाया गया जिसको बावलकी गढ़ बोला गया। ठीक है, बाद में जब अंग्रेज आए, आपको पता है अठारह सौ पंद्रह में यहाँ पे पहला कमिश्नर आया और यहाँ पे ब्रिटिश शासन लागू हो गया, तो ब्रिटिशर्स ने इसका नाम चेंज कर कर लंदन फोर्ट रख दिया था। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, लंदन फोर्ट बावलकी गढ़ एक ही नाम है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, लंदन फोर्ट बावलकी गढ़ एक ही है। और एक और महत्वपूर्ण, हाल में ही अब देखिए इसको कहा जाने लगा है सौरगढ़, क्योंकि सौर घाटी पिथौरागढ़ को बोला जाता है, इसलिए इस किले को सौरगढ़ नाम दिया गया है। वर्ष 2019 में गणतंत्र दिवस पर राज्य की झांकी का थीम क्या था? ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए मैंने आपको दिया था जनवरी फरवरी माह के करंट अफेयर में, आप देखिएगा 2019 के जो गणतंत्र दिवस पर उत्तराखंड राज्य की झांकी थी, इसका थीम था गांधी जी की कौसानी यात्रा। ठीक है, तो अन्य अन्य जो गणतंत्र दिवस हुए पर अलग अलग थीम उत्तराखंड राज्य के द्वारा पेश की गई, कभी पर्यटन के रूप में, कभी अन्य महत्वपूर्ण जो परंपरा है उसको दिखाया गया। तो आप उसको देखना चाहते हैं तो करंट अफेयर देखिए, वहाँ पे मैंने अच्छे से बताया आपको। अगर 2019 का क्वेश्चन आता है, अभी अगर कोई भी एग्जाम होता है वहाँ पे पूछा जाएगा आपसे कि 19 में जो गणतंत्र दिवस हुआ उत्तराखंड की थीम क्या थी, उसमें जो झांकी निकलती है अलग अलग स्टेट्स की, तो राज्य की झांकी थी गांधी जी ने जो कौसानी यात्रा की थी 1929 में, उस यात्रा को यहाँ पे दिखाया गया था। राज्य में पिरूल से बिजली बनाने की नीति कब घोषित हुई? तो देखिए पिरूल क्या होता है सबसे पहले समझिए इसको फिर, ठीक है। पिरूल होता है जो पाइन ट्री होता है हमारे राज्य में, चीड़ का पेड़ होता है, चीड़ के पेड़ की जो पत्ती होती है उसको पिरूल कहा जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो इस पिरूल से बिजली बनाने की नीति घोषित की गई सरकार के द्वारा सन 2018 में, लेकिन देखा जाए तो धरातलीय स्तर पर इस पर कोई इतना ज़्यादा कार्य नहीं देखने को मिला है। उत्तराखंड में अटल आदर्श ग्राम योजना कब शुरू हुई थी? तो देखिए राज्य में अटल आदर्श ग्राम योजना शुरू हुई 9 नवंबर 2009 से। इसको बिल्कुल आप कनेक्ट कर लेंगे, 9 नवंबर 2009, ठीक है, ध्यान रखेंगे। 9 नवंबर को हमारा राज्य अस्तित्व में आया था और 9 नवंबर आ गया तो आपको 9 से 2009 भी याद रखना है, ठीक है, इससे आप कनेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आज स्टैटिक जीके के ज़्यादा क्वेश्चन होंगे, यहाँ पे मैंने हिस्ट्री वगैरह के क्वेश्चन कम रखे हैं, स्टैटिक जीके उत्तराखंड के ज़्यादा रखे हैं, ठीक है। सिंपली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं और डायरेक्ट फैक्ट वाले क्वेश्चन होते हैं, आंसर आपको देना होता है। बक्सी किस क्षेत्र का पुरातन नाम है? तो राज्य का कौन सा प्लेस था जिसका प्राचीन नाम बक्सी था? तो यह नानक मत्ता क्षेत्र।
वर्तमान उधम सिंह नगर। अगला देखिए बूट चोलाधारी मंदिर जो कि गोपेश्वर में है, चमोली में, ठीक है। तो बूट चोलाधारी मंदिर में किस देवता की भव्य मूर्ति है, ठीक है। तो यहाँ पे सूर्य देव की भव्य मूर्ति है बूट चोलाधारी मंदिर में। ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने पैरों में बूट धारण किए, बूटे धारण किए हैं और चोला ओढ़ा है, इसलिए इस मूर्ति को संभवत बूट चोलाधारी कहा जाता है इस मंदिर को। रेणी गांव में महिला मंगल दल की स्थापना कब हुई थी? तो रेणी गांव का नाम तो आप समझ ही गए होंगे, इस गांव का संबंध किससे है, ठीक है। रेणी गांव में ही शुरू हुई थी। आज आधुनिक वर्ल्ड की मैं बात करता हूँ, इस आधुनिक विश्व का एक महान क्रांति का यहाँ पे शुभारंभ हुआ था, चिपको आंदोलन, ठीक है। पेड़ों को बचाने के लिए, पर्यावरण को बचाने के लिए रेणी गांव की एक महिला ने इसको शुरू किया था 1974 में, गौरा देवी। तो देखिए रेणी गांव में पहले से ही महिला काफ़ी जागरूक थी, क्योंकि रेणी गांव के आसपास का पूरा क्षेत्र वहाँ पे प्राकृतिक संपदा से भरपूर था, काफ़ी प्रकार के वैरायटी के पेड़ पौधे थे, तो उनकी सुरक्षा समझ करना यहाँ पे अपना कर्तव्य समझते थे गांव की महिलाएं, क्योंकि गांव की महिलाओं को काफ़ी चीज़ें मिलती थी, पेड़ों से चारा मिलता था, जलावन के लिए लकड़ियाँ मिलती थी, वन घना होने के कारण काफ़ी जल स्रोत थे गाँव में, कोई प्रॉब्लम नहीं थी गाँव में, ठीक है। इसको देखते हुए महिला मंगल दल की भी स्थापना हुई 1972 में, और इस महिला मंगल दल की जो पहली अध्यक्षा बनाई गई वो गौरा देवी ही बनाई गई थी, ध्यान रखेंगे। 1972 में जब रेणी गांव में महिला मंगल दल बना, पहली अध्यक्ष बनी गौरा देवी, चिपको वुमन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखिए मैती आंदोलन के प्रणेता कल्याण सिंह रावत का निजी पेशा क्या है? ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए मैती आंदोलन के प्रणेता रहे हैं कल्याण सिंह रावत, जिनको मैती भी कहा जाता है। तो इनका निजी पेशा है अध्यापन, ये जीव विज्ञान के अध्यापक हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे, जीव विज्ञान के अध्यापक। अब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि जो मैती आंदोलन था ये किस वर्ष शुरू हुआ था, ठीक है। कुछ क्वेश्चन आपको भी देना जरूरी है, तब आप अच्छे से याद रख पाएंगे। अगला देखिए गोरा अठठावली त्यौहार किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? तो गोरा अठठावली जो त्यौहार है ये वनराजी जनजाति में काफ़ी पॉपुलर है। अगला देखिए थोड़ा यूनिक क्वेश्चन आज आपको देखने को मिलेगा। ऐसा क्वेश्चन जैसे हिंदी में पूछा जाता है, आपने सामान्य हिंदी के क्वेश्चन देखे होंगे ना, पंक्तियां दे दी जाती है किस राइटर की हैं, कभी पंक्तियां दे दी जाती है कौन सा अलंकार है, कौन सा छंद है। आज यहाँ पे पंक्तियां दी गई हैं आपको उत्तराखंड की संस्कृति को जानने के लिए, ठीक है। तो कुछ पंक्तियां हैं और ये पंक्तियां किससे रिलेट करते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो पंक्तियां हैं देखिए, डांडू फूले फ्योलड़ी गाडू बासे म्योलड़ी, मैनो आयो चैत को हरि हैन डांडी फूलों की, मैं खुद लागी भूलू की कभी मैं त मैं जांदूनी, बाबा मैं बुलौंदिनी, बाबा मैं बुलौंदनी। उपयुक्त पंक्तियां राज्य के किस गीत से संबंधित हैं, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने चार पांच पंक्तियां दे दी, हो सकता है क्वेश्चन पेपर में केवल एक पंक्ति आए, डांडू फुले फ्योलड़ी गाडू बासे म्योलड़ी, ये किस गीत से संबंधित पंक्तियां हैं? तो ये खुदेड़ गीत से संबंधित पंक्तियां हैं, ध्यान रखेंगे।
खुदेड़ गीत जो होते हैं ना, विरह गीत होते हैं। जैसे आपने देखा होगा पर्वतीय नारी जब वन के एकांत में जाती है, घास काटती है, लकड़ी बीनती है, तो उस समय उसको अपने मायके की याद आती है, तब वो ऐसे गीत गुनगुनाती है। तो यहाँ पे इस गीत का आशय निकालते देखिए, डांडू फूले फूलड़ी गाडू बासे म्योलड़ी, मतलब फ्योली के फूल खिल गए हैं, नदी घाटियों में म्योलड़ी बोलने लगी है, चैत का महीना आने लगा है, ठीक है, चैत का महीना आ गया है, पर्वत श्रेणियाँ हरी भरी हो चुकी हैं, उन्हें देखकर मुझे अपने छोटे भाई की याद आने लगी है। मैं खुद लागी भूलू की, मैं खुद, गढ़वाली में याद को खुद कहा जाता है, ध्यान रखेंगे खुद, ठीक है, याद को खुद कहा जाता है। मैं खुद लागी भूलू की मतलब मुझे अपने भाई की याद आने लगी है, क्योंकि मैं कभी मैं तुम्हें जान दूनी, मतलब क्योंकि मैं मायके कभी जा नहीं सकी और ना ही मेरे पिता मुझको बुलाने आ सके। तो बड़े ही यहाँ पे मार्मिक पंक्तियाँ हैं जहाँ पे महिला अपनी जो अंदर की उसकी आशा है, जो उसके अंदर की एक हिसाब से विरह है, पीड़ा है, उसको व्यक्त करती है। तो ये खुदेड़े गीत होते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे, कितने सुंदर गीत होते हैं। देखिए अगला देखिए, जयराम आश्रम राज्य में कहाँ स्थित है? तो कौन से प्लेस में स्थित है राज्य में जयराम आश्रम? तो इसकी लोकेशन है हरिद्वार की, ठीक है। ऐसे कैलाश आश्रम है, शांति निकेतन है, शांति कुंज है, परमार्थ निकेतन है, इन सभी के जो बेसिक प्लेस हैं आपको याद रखने होंगे, क्योंकि एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ लेता है यहाँ से भी, ठीक है। राज्य के प्रमुख साहित्यकार चारण जी की साधना स्थली कौन सी रही, ठीक है। तो यहाँ पे साधना स्थली का मतलब यह है कि जो उनका कार्य क्षेत्र रहा कौन सा रहा। तो आपको मैंने बताया था उत्तराखंड राज्य के प्रमुख साहित्यकार, हमारे राज्य के प्रमुख इतिहासकार डॉक्टर शिव प्रसाद डबराल, जिनको चारण के उपनाम से जाना जाता है, दुगड्डा क्षेत्र ही इनकी कर्मस्थली रही है, ठीक है। दुगड्डा आपको ध्यान रखना है, और अगर आपको ज़्यादा जानना है तो आपको फिर से प्लेलिस्ट में जाके देखना होगा उत्तराखंड के प्रमुख साहित्यकार में शिव प्रसाद डबराल चारण जी को। उत्तराखंड पेयजल निगम की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो राज्य में देखिए पेयजल निगम की स्थापना हुई थी 22 नवंबर 2002 को। जैसा कि मैं आज आपको बता चुका हूं पहले ही, आज स्टैटिक जीके के ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो पेयजल निगम की स्थापना हुई राज्य में 22 नवंबर 2002। अगला क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला अल्पसंख्यक समुदाय कौन सा है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि राज्य में जो सर्वाधिक अल्पसंख्यक समुदाय है जनसंख्या वाला, वो मुस्लिम समुदाय है, और राज्य में सबसे न्यूनतम जो अल्पसंख्यक समुदाय है वो है जैन समुदाय, ठीक है, जैन धर्म की आबादी सबसे कम है। अब बात हो रही है यहाँ पे लिंगानुपात की, तो कौन सा ऐसा अल्पसंख्यक समुदाय है राज्य का जिसमें लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है? तो ये ईसाई समुदाय है। ईसाई समुदाय में प्रति 1000 पुरुषों पर 960 महिलाएं हैं, मतलब 960 लिंगानुपात है, ध्यान रखेंगे। और न्यूनतम लिंगानुपात पाया जाता है बौद्ध धर्म के अनुयायी में, ठीक है, बौद्ध धर्म के समुदाय में, जहाँ पे 778 केवल लिंगानुपात है। और बात करी जाए उत्तराखंड राज्य की, तो उत्तराखंड राज्य का वर्तमान लिंगानुपात कितना है 2011 की जनगणना के अनुसार नौ सौ तिरसठ प्रति 1000 पुरुषों पर, ठीक है।
अगला देखिए, किस तिथि को गंग नहर का कार्य पूर्ण हुआ था? देखिए, गंग नहर उत्तर भारत की एक प्रमुख नहर है जिससे उत्तर प्रदेश के काफ़ी जनपदों में सिंचाई की जाती है, काफ़ी महत्वपूर्ण है पेयजल के लिए भी, सिंचाई के लिए भी, ठीक है। तो देखिए, गंग नहर की जो नींव पड़ी थी ये 1838 में पड़ी थी। 1838 में पहली बार जो ये इंजीनियर थे, इनका नाम था प्रॉबी कॉटले। प्रॉबी कॉटले ने ब्रिटिश शासन को प्रस्ताव भेजा था इस नहर का। 1838 से इस नहर की खुदाई प्रारंभ हुई और अंततः 8 अप्रैल 1854 को ये नहर बनकर पूर्ण हुई, ठीक है। तो इसी कारण इसका पूरा जो यहाँ पे देख रेख की, इसको कार्य की जो पूरा कार्य हुआ किसकी देख रेख में हुआ था, प्रॉबी कॉटले के। इसलिए प्रॉबी कॉटले को आधुनिक भगीरथ भी कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। गंग नहर के निर्माण का पूरा श्रेय या गंग नहर के डिजाइन का पूरा श्रेय जाता है इंजीनियर प्रॉबी कॉटले को। वो वास्तुकार मतलब सिविल इंजीनियर थे, सिंपली मैं बोलूँ तो, ठीक है। आधुनिक भगीरथ अगर पूछा जाएगा किसी एग्जाम पेपर में तो आपको याद रखना है प्रॉबी कॉटले। अगला देखिए, झुपिया नामक आभूषण किस अंग में धारण किया जाता है, ठीक है। तो झुपिया जो आभूषण होता है ये स्वर्ण हार होता है, ठीक है, सोने का हार होता है जो कि अनेक सोने के मनकों से गुथा हुआ होता है। और ये झुपिया आभूषण जोहार जनजाति में फेमस है। जोहार जनजाति की जो महिलाएं होती हैं वो इसे गले में धारण करती हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि झुपिया नामक आभूषण किस जनजाति में प्रचलित है, तो ये भोटिया जनजाति में प्रचलित है, ध्यान रखना होगा आपको, ठीक है। अगला देखिए, मिंड्रोलिंग मठ राज्य में कहाँ स्थित है? बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन आज ये मिला है, ये काफ़ी कम लोगों को पता होगा, जानते तो सभी हैं कि जो क्लेमेंट टाउन है, जो बौद्ध कॉलोनी है उत्तराखंड राज्य की फेमस, वो देहरादून में स्थित है, ठीक है। लेकिन जो वहाँ पे क्लेमेंट टाउन में बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, जो लामा लोग हैं, उनका जो मठ है उसका क्या नाम है? तो उनके मठ का नाम है मिंड्रोलिंग मठ। जो क्लेमेंट टाउन देहरादून में काफ़ी लोगों ने विजिट किया होगा, क्योंकि उत्तराखंड के मोस्ट जो स्टूडेंट है वो देहरादून में कोचिंग करते हैं और प्रीफर भी करते हैं, क्योंकि काफ़ी शांत एरिया है क्लेमेंट टाउन में घूमने। जब मैं वहाँ पे देहरादून में स्टडी करता था तो मैं भी काफ़ी टाइम स्पेंड करता था क्लेमेंट टाउन में, क्योंकि वहाँ पे सुरम्य जो शांत क्षेत्र है वहाँ पे बैठकर अंदर से एक पॉजिटिव एनर्जी निकलती है, ठीक है। तो वहाँ पे जो मठ है दोस्तों, उस मठ का जो नाम है इनकी भाषा में, ठीक है, वो है मिंड्रोलिंग मठ। इसकी स्थापना हुई थी 1965 में, ध्यान रखेंगे। और लास्ट टॉपिक में किसी में मैं आपको बता चुका हूँ कि जो क्लेमेंट टाउन में बौद्ध मठ है या मिंड्रोलिंग मठ है, इसकी टोटल ऊंचाई कितनी है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। क्लेमेंट टाउन स्थित, देहरादून स्थित मिंड्रोलिंग मठ की कुल ऊंचाई कितनी है। उत्तराखंड परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए, उत्तराखंड राज्य की सबसे अच्छा सुकून मिलता है जब उत्तराखंड, जब हम कहीं बाहर स्टेट, फॉर एग्जांपल दिल्ली में जाते हैं, हम दिल्ली में हम अपने राज्य की जब बस दिखते हैं तो अंदर से एक अपना राज्य प्रेम उमड़ता है, ठीक है। तो उत्तराखंड परिवहन निगम की बसों को देखकर, मतलब जो बस हैं एक अलग ही डिज़ाइन है बसों का, साथ ही बसों की आजकल जो फैसिलिटीज़ है काफ़ी बढ़ गई है। आपको वहाँ पे AC buses, Volvo, Royal Cruiser काफ़ी अच्छी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल करवाता है परिवहन निगम। एक हिसाब से उत्तराखंड ट्रांसपोर्ट को काफ़ी संभाला है इसने, ठीक है। और इसकी स्थापना हुई थी इकतीस अक्टूबर 2003 को। लेकिन ध्यान रखेंगे ये निगम है, कॉरपोरेशन है, ठीक है, ये विभाग नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखें। देखिए उत्तराखंड परिवहन निगम में जब वैकेंसी भी आते हैं तो थोड़ा सैलरी वगैरह कम रहती है। क्यों? क्योंकि ये निगम की नौकरी, देखिए थोड़ा फ़र्क समझिए आप, निगम और विभाग में काफ़ी अंतर होता है, ठीक है। विभाग जो होता है वो गवर्नमेंट का डायरेक्ट एक स्वायत्त संगठन होता है या संस्था होती है, जबकि निगम जो होता है कॉरपोरेशन, कॉरपोरेट होता है, लिमिटेड एक प्राइवेट निजी क्षेत्र बोल सकते हैं हम उसको, लेकिन कहीं ना कहीं फिर भी थोड़ा बहुत सरकार का वहाँ पे एक हिसाब से कंट्रोल रहता है, ठीक है। अगला देखिए, वर्तमान में राज्य में राजीव गांधी नवोदय विद्यालयों की कुल संख्या कितनी है? ये अभी हाल में ही किसी एग्जाम में पूछा गया था, मेरे को श्योर नहीं हो पा रहा कि किस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको जानना होगा या पता होना चाहिए कि राज्य में वर्तमान में जो राजीव गांधी नवोदय विद्यालय हैं, प्रत्येक जनपद में एक विद्यालय है, तो तेरह जनपद हैं तो तेरह विद्यालय हो गए, सिंपल आंसर है। अगला देखिए, देहरादून में स्थित चार महत्वपूर्ण सिद्ध कौन से हैं? देखिए सिद्ध होता है समाधि स्थल, ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आई थिंक पूछा गया था वीपीडीओ के एग्जाम में 2018 में। क्वेश्चन ऐसे बन के आया था कि इनमें से कौन सा सिद्ध देहरादून में नहीं है? लक्ष्मण सिद्ध, माणक सिद्ध, कालू सिद्ध, भैरव सिद्ध। मांडू सिद्ध नहीं दिया था वहाँ पे, वहाँ पे दिया था भैरव सिद्ध। तो मे भी हो सकता है अगले एग्जाम में और रिपीट हो जाए ये क्वेश्चन, वहाँ पे फिर और ये तीन सिद्ध दिए जाएँ, लक्ष्मण सिद्ध नहीं दिया जाए, तो आपको अच्छे से याद होना चाहिए। देहरादून जनपद में जो चार महत्वपूर्ण सिद्ध स्थित हैं वो हैं लक्ष्मण सिद्ध, माणक सिद्ध, कालू सिद्ध और मांडू सिद्ध, ठीक है, ध्यान रखेंगे ये चार महत्वपूर्ण सिद्ध हैं। अगला देखिए, बुग्याल क्षेत्रों की मिट्टी में कौन सा तत्व प्रचुरता से पाया जाता है? ठीक है, तो बुग्याल जो होते हैं मखमली घास के मैदान होते हैं, कुछ टाइम वहाँ पे बर्फ रहती है, बर्फ पिघलने पे मखमली घास जन्म लेती है, पशु चारकों का स्वर्ग कहा जाता है एल्पाइन फील्ड्स को। और यहाँ पे जो मिट्टी होती है उस मिट्टी में देखा जाए तो कार्बनिक तत्वों की प्रचुरता रहती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे कार्बनिक तत्व जो कि काली मिट्टी में भी ज़्यादा पाए जाते हैं, वही कार्बनिक तत्व एल्पाइन मिट्टी में भी काफ़ी मात्रा में मिलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है देखिए, नैनीताल बैंक लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए हाल में एक रिक्रूटमेंट आया था नैनीताल बैंक लिमिटेड का, ठीक है, और नैनीताल बैंक लिमिटेड की स्थापना हुई थी 1922 में, प्लेस था नैनीताल। गोविंद वल्लभ पंत और उनके अन्य सहयोगियों के द्वारा इस बैंक की नींव रखी गई थी। उस समय ये उत्तराखंड क्षेत्र का, पर्वतीय अंचल क्षेत्र का एकमात्र निजी बैंक था। आज भी देखा जाए तो उत्तराखंड का एक सबसे बड़ा निजी बैंक बोल सकते हैं नैनीताल बैंक को, ठीक है, जो काफ़ी जिसका जो देखा जाए जो एसेट्स हैं काफ़ी ज़्यादा हैं और काफ़ी अच्छा यहाँ पे बिजनेस मोड में है नैनीताल बैंक लिमिटेड, ठीक है। तो अभी भी देखिए अभी इसके रिक्रूटमेंट आया था, तो जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरे हैं, जो इंटरेस्टेड हैं वो भर लें, आपको मैंने रिमाइंड करवा दिया। याद रखना है नैनीताल बैंक 1922 में बना था, हो सकता है इस एग्जाम में जो अपियर होंगे उनसे ये क्वेश्चन पूछा जाए। अब देखिए 1922 मतलब 2022 में ये बैंक अपना कौन सी जुबली मनाएगा? डायमंड जुबली, 100 वर्ष पूरे हो जाएंगे।
लास्ट क्वेश्चन है देखिए, नैनीताल पर्वतारोहण क्लब की स्थापना कब हुई थी? नैनीताल माउंटेनियरिंग क्लब बहुत ही महत्वपूर्ण है, नैनीताल माउंटेनियरिंग क्लब, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी 30 जून उन्नीस सौ अड़सठ को और इसकी स्थापना की थी किसने? स्वर्गीय चंद्रलाल शाह ठुलगरिया, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इनके द्वारा स्थापित हुआ था नैनीताल पर्वतारोहण क्लब। और मैं काफ़ी बार इसका जिक्र कर चुका हूँ पूर्व क्वेश्चनों में भी, इसका जो जो इसका मोटो है या वाक्य है, कौन सा वाक्य है इसका, ठीक है। और इसके साथ साथ देखिए प्रशिक्षण देता है ये भी ट्रैकिंग वगैरह में, माउंटेनियरिंग में, जैसे उत्तरकाशी में नीम स्थित है एन आई एम, ठीक है, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग, वैसा ही है ये सेम लाइक, ठीक है। तो उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी, ध्यान रखेंगे, किसने की? चंद्रलाल शाह ठुलगरिया ने, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज Uttarakhand GK one liner part 106। इसके साथ साथ बोलना चाहता हूँ कि आप मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं। Unacademy लर्निंग ऐप पर आप देख सकते हैं अभी तक पूरे 18 कोर्स अपलोड हो चुके हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण कोर्स हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान से संबंधित, उत्तराखंड की लोक परंपरा, उत्तराखंड की संस्कृति, उत्तराखंड का इतिहास मतलब चंद वंश का इतिहास, पंवार वंश का इतिहास, इसके साथ गोरखा शासन, सामान्य विज्ञान, ठीक है, जीके वन लाइनर, रीजनिंग, काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पे आपको टॉपिक देखने को मिलेंगे। तो आप इनका भी लाभ उठाइए, खासकर जो उत्तराखंड का इतिहास है उसको तो ज़रूर वॉच कीजिएगा, चंदवंश, पंवार वंश और गोरखा शासन, जो कि आपके वॉरियर्स एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। So guys thank you for watching. यार वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है, अगर आप एक लाइक देते हैं तो काफ़ी अप्रिशिएट होगा आपकी तरफ से मेरे लिए। So thank you for watching. अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें। देखिए जल्दी ही वैकेंसीज निकलेंगी, आप बिल्कुल भी निश्चिंत रहें और निराशा ना लाएं मन में। अगर देखिए आप टूट जाएंगे तो आपकी तैयारी में भी काफ़ी असर पड़ेगा। आप किसी अन्य एग्जाम की भी तैयारी कर रहे होंगे तो वहाँ पे भी विपरीत असर देखने को मिलते हैं। तो बिल्कुल पॉजिटिव रहें, जो होगा देखा जाएगा, बस चलते रहें। जल्दी मिलूंगा, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।